दोस्तों, एक बड़ी न्यूज सामने आ रही है और इस न्यूज के मुताबिक भारत प्रयास कर रहा है brics currency से चाइना का ही पत्ता काटने का। जी हां, अगर आप देखें तो बिजनेस स्टैंडर्ड ने एक न्यूज ब्रेक किया है जो कि आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार है। इंडिया ने डिसाइड किया है कि brics currency के प्रपोजल पर स्टडी करें, लेकिन इसमें चाइना नहीं होना चाहिए, brics currency माइनस चाइना, क्योंकि इंडिया को साफ साफ दिख रहा है जो चाइना की पॉलिसी रही है वो कहीं ना कहीं भारत के लिए काफी एडवर्सेरियल रही है और उसी के अनुसार भारत अब कह रहा है कि देखिए brics currency के बारे में, क्योंकि रशिया दबाव बना रहा है कि brics currency के बारे में आप सोचिए, और कारण भी बड़ा सरल है। रशिया अगर आप देखें तो इंडिया को ऑयल, मिनरल, इन सारी चीजों में ट्रेड कर रहा है, लेकिन बदले में जब इंडिया डॉलर देना चाहता है तो वो ले नहीं पा रहा क्योंकि उस करेंसी सिस्टम से वो बाहर हो चुका है। और इसी के अंतर्गत वो कह रहा है कि क्यों ना आप brics currency के तरफ अब आगे बढ़ें। और इसी में इंडिया कह रहा है देखिए brics currency तो ठीक है, लेकिन इसमें आता है yuan जो हमको नहीं चलता और डॉलर तुम ले नहीं पाते हो। तो यहां पे अगर आप देखें तो इंडिया तब से पैरवी कर रहा है कि brics currency को इंडिया एक्सेप्ट करे। इंडिया ने कहा है ठीक है, इंटरनेशनल थिंक टैंक्स को हमने रोपिन किया है, इंटरनेशनल थिंक टैंक्स में भी हमने ध्यान रखा है, सबको नहीं रखा है, क्यों नहीं रखा है उस पर भी चर्चा करेंगे। और साथ ही साथ आज के इस वीडियो में बेहद अहम चर्चा होगी कि आखिरकार हम चाइना को क्यों बाहर रखना चाहते हैं। अगर brics currency में चाइना आ जाएगा तो उसका क्या आउटकम होगा, वो सारी चीजों पर भी चर्चा करेंगे। तो इससे पहले आगे बढ़ूं दोस्तों, आप लोगों से निवेदन है वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल दस हजार की ओर जा रहा है तभी हो पाएगा। वो सभी लोग जो वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आप लोगों से निवेदन है सब्सक्राइब कर दें, और जिन लोगों ने कर दिया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो न्यूज में क्या है? न्यूज में है दोस्तों, रशिया अगर आप देखें तो आप जानते ही होंगे ब्रिक्स का चेयरमैन रहने वाला है इस साल, और अक्टूबर के महीने में रशिया के कजान शहर में brics summit भी होगा। तो दोस्तों अक्टूबर तक में काफी टाइम है और उसमें रशिया चाह रहा है कि अक्टूबर समिट में brics currency पर कुछ बड़ा फैसला हो। तो इंडिया के पास अभी थोड़ा अगर आप देखें तो करीबन छह महीने का समय है, तो उसी के अनुसार इंडिया ने सोचा है कि क्योंकि रशिया बार बार कह रहा है brics currency पर सोचिए, तो इंडिया ने कहा है कि एक स्टडी कमीशन करवाई जाए, वो स्टडी से हमें पता चले कि इसके तरफ आगे बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए। देखिए दोस्तों, brics currency की साइज, ब्रिक्स इकोनॉमीज की साइज अब काफी बड़ी हो गई है। अब अगर आप देखें तो उसमें और भी देश ऐड हो चुके हैं, तो इसलिए ये इकोनॉमी अगर आप देखें तो ऑलरेडी 30% ऑफ वर्ल्ड जीडीपी है ब्रिक्स इकोनॉमीज, जो कि तेजी से बढ़ रही है। तो ये कहीं ना कहीं डॉलर का अगर आ गई तो सच में डॉलर को चैलेंज तो करने वाली है, अब इसमें कोई शक तो है नहीं। हाफ ऑफ वर्ल्ड्स पॉपुलेशन है, कंज्यूमर मार्केट है, तो ये डॉलर को तो डेफिनेटली चैलेंज करेगी। तो यूएस के लिए खतरे की घंटी तो है ही, लेकिन साथ साथ यहाँ पे भारत के लिए भी कुछ चैलेंजेस हैं। तो आइए सबसे पहले देखते हैं रशिया आखिरकार ये क्यों कह रहा है। देखिए रशिया ने अगर आप देखें तो इस प्रकार की बातों पर रिन्यू किया है कि इंडिया अब वापस से सोचे, common currency की ओर आगे बढ़े। इससे पहले बात हुई थी अप्रैल 2023 में, जब रशियन स्टेट डूमा के जो डेप्यूटी चेयरमैन है मिखाइलोविच, अलेक्जेंडर मिखाइलोविच, उन्होंने कहा था कि common currency बनाई जाए ब्रिक्स कंट्रीज में। और इसी में उन्होंने कहा था कि देखिए रशिया ऑलरेडी बात भी कर रहा है ब्रिक्स नेशंस के साथ, बाकी अफ्रीकन कंट्रीज के साथ, कि हम मिलके एक common currency बनाएं और us dollar को उखाड़ फेंकें। इस पर इंडिया ने तो, अगर हम पिछले साल की बात करें तो जुलाई महीने की बात है, डॉक्टर एस जयशंकर जी ने तो साफ साफ कह दिया था कि इसके तरफ तो हम सोच भी नहीं रहे। तो इस बार भी जो न्यूज आ रही है, जो बिजनेस स्टैंडर्ड ने कहा है कि देखिए जो एक उसने सोर्स के हवाले से ये लाइन लिखी है, वो सोर्स के हवाले से क्या है आपको बता देता हूं। तो उन्होंने कहा है कि हमारा पोजीशन आज भी वही है, brics currency को हम बहुत ऑप्टिमिस्टिकली नहीं देख रहे, लेकिन एक स्टडी करने में क्या हर्ज है, स्टडी कर लेते हैं, देख लेते हैं। और इसके साथ बात बड़ी क्लियर है, अगर चाइना इस करेंसी का हिस्सा होगा तो बड़ी प्रॉब्लम होगी, और इसीलिए स्टडी में हम इंश्योर करवा रहे हैं ऐसी करेंसी पर बात होगी जिसमें चाइना ना हो और उसके साथ हम आगे बढ़े। तो स्टडी की बात करें तो कुछ थिंक टैंक्स हैं जिनसे बात चल रही है, जो कि ऑलरेडी इस पर स्टडी करेंगे कि brics currency विदाउट चाइना कैसा होना चाहिए, उसका क्या भारत की अर्थव्यवस्था पर प्रभाव पड़ेगा। और इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखें तो आरबीआई से भी बात हुई, आरबीआई ने भी यही कहा कि देखिए अभी तो हम कुछ कमेंट नहीं करेंगे, हम भी स्टडी करेंगे और फिर आपको बताएंगे। अब यहां पर दोस्तों जो थिंक टैंक्स भी चुने गए हैं, किसी भी थिंक टैंक को नहीं चुना गया है। ये जो मल्टीलैटरल एजेंसीज हैं like World Bank, Asian Development Bank, इनको भी मना कर दिया गया है क्योंकि इन पर चाइना का भी और पश्चिम का भी दोनों का प्रभाव है, तो इसलिए इनको भी नहीं लिया जा रहा। तो most likely reputed international think tank from the global south चुना जा रहा है। मोस्ट लाइकली ओआरएफ जैसी जो संस्थाएं हैं उनकी बात होगी, विवेकानंद फाउंडेशन की बात होगी, और ये सारी चीजों से बात, बातचीत होगी कि क्या करना चाहिए। अब यहां पर दोस्तों आइए brics currency पर भी चर्चा कर लेते हैं कि brics currency से क्या प्रभाव हो सकता है। तो उससे पहले आगे बढ़े, जानना होगा कि आखिरकार किसको क्यों चाहिए brics currency. देखिए अगर brics currency आता है जो कि common currency होगा तो ब्रिक्स कंट्रीज में ट्रेड बढ़ जाएगा, क्योंकि अभी क्या होता है कि हम रुपी से मान लीजिए सऊदी अरेबिया से ट्रेड कर रहे हैं, सऊदी अरेबिया से हमने तेल लिया तो हमने क्या किया, रुपी को डॉलर में कन्वर्ट किया, डॉलर गया, तेल खरीदा और फिर डॉलर कन्वर्ट करके सऊदी अरेबिया के रियाल में कन्वर्ट हो गया। तो इस दौरान अगर आप देखें तो बड़ी समस्याएं रहती हैं और इस तरीके से अगर आप देखें तो इसमें करेंसी कन्वर्जन की कीमत आ जाती है, तो वो करेंसी कन्वर्जन की कीमत हट जाएगी जब कॉमन brics currency आ जाएगा। तो इसका जो पहला कदम होना चाहिए वो ऑलरेडी हम उस तरफ मूव भी कर चुके हैं। शायद आप लोगों को जान के हैरत होगा, देखिए brics currency रातों रात तो आएगा नहीं, उसका फर्स्ट स्टेप क्या होगा कि सारे ब्रिक्स ब्लॉक के कंट्रीज बोले कि हम एक दूसरे से अपनी common currency में ट्रेड करेंगे। अब क्या ये हो चुका है? बिल्कुल हो चुका है। इंडिया चाइना तब से कह रहे हैं कि हम common currency में बाकी देशों के साथ ट्रेड करना चाहते हैं। रशिया के साथ भी हम यही कह रहे हैं कि common currency rupee rouble trade हो।
तो इसमें अगर आप देखें तो ये फर्स्ट स्टेप होगा और एक बार जब ये फर्स्ट स्टेप पूरा हो जाएगा उसके बाद हम brics currency ले आएंगे कि भाई अब जो ट्रेड हो रहा है वो brics currency में शुरू हो जाए, जो कि एक डिजिटल रूप में हो या एक ऑल्टरनेटिव करेंसी के रूप में हो। तो अब जरा समझते हैं किसको क्या मिलेगा। देखिए, सारे देश brics currency को अलग-अलग कारणों से प्रमोट कर रहे हैं। रशिया इसलिए कर रहा है क्योंकि उसको यूएस सैंक्शन से बचना है, ताकि वो डॉलर डोमिनेटेड फाइनेंशियल सिस्टम को खत्म करे और एक ऑल्टरनेटिव सिस्टम बना सके जिसका वो हिस्सा हो। चाइना क्यों करना चाह रहा है? क्योंकि वो बैकडोर से रेमिनबी को यानी अपने यू, अपने yuan को us dollar का ऑल्टरनेटिव बना सके और वो ग्लोबल रिजर्व करेंसी हो सके जो कि इस वक्त डॉलर है। अब ये सवाल उठता है इंडिया को क्या मिलेगा। देखिए, इस वक्त इंडिया तो इस स्थिति में है नहीं कि रुपी को हम ग्लोबल रिजर्व करेंसी बनवा दे बैकडोर से। दूसरा, ऐसा भी नहीं है कि हम डॉलर डोमिनेटेड फाइनेंशियल सिस्टम के बाहर हैं। तो फ्रैंकली हमें बस इतना ही मिलेगा कि हम डॉलर डोमिनेंस को थोड़ा कम करेंगे तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस जो हो रहा है उसमें डॉलर से कम होगा, तो कहीं ना कहीं डॉलर से कम होगा तो बाकी करेंसीज में एप्रिसिएशन देखने मिलेगा, रुपी थोड़ा एप्रिशिएट होगा तो हमारी जीडीपी के नंबर्स थोड़े निखर के आएंगे। बाकी क्या हम वो चाहते हैं रुपी एप्रिशिएट हो जाए तो कहीं ना कहीं हमारी कॉम्पिटिटिवनेस मैन्युफैक्चरिंग में भी कम हो जाएगी, साथ ही साथ डॉलर का डिमांड कम होगा तो साथ साथ जो डॉलर हमारे पास सरप्लस बचा है वो हम अपने डेट पेमेंट्स के लिए जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से हमने उठाया है उसमें इस्तेमाल कर सकेंगे। अब इंडिया के पास तो ऐसे डेट की समस्या है नहीं, साउथ अफ्रीका ब्राजील को भले इससे फायदा हो सकता है, इंडिया को तो खास फायदा नहीं होता हुआ दिख रहा। तो अब यहां पर अगर आप देखें तो इंडिया का एंगल देखते हैं। देखिए, हमने रशिया से तब से कह रहे थे हम कि आप रुपी रूबल अरेंजमेंट हो चुका है तो हमारा ट्रेड आप common currency में कीजिए। क्या रशिया माना? नहीं, रशिया तब से कह रहा है इंडिया के साथ ट्रेड रेमिनबी में हो, yuan में हो। क्यों वो ऐसा कह रहा है? क्योंकि ऑलरेडी रशिया समझ गया है अगर कोई करेंसी बन रही है जो ग्लोबल रिजर्व कैटेगरी में जाएगी ब्रिक्स आने के बाद तो वो चाइनीज yuan होगी। वो ऑलरेडी आप अगर देखें तो ये जो लाल पट्टी आप देख रहे हैं ये बता रहा है रशिया का कितना ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज ये yuan में है, रेमिनबी में है। तो आप देखें तो ये ऑलरेडी सत्रह प्रतिशत रशिया का जो yuan में उसका फॉरेन एक्सचेंज मौजूद है, तो वो yuan जमा करना शुरू कर चुका है। जाहिर सी बात है अगर brics currency बनेगी तो यही yuan उस ब्रिक्स का करेंसी का भी बैकडोर में सबसे सिग्निफिकेंट प्लेयर होगा। तो यहां पे ये बात को जानते हुए हम ब्रिक्स माइनस चाइना की ओर जाना चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए एक बात क्लियर है, अगर चाइना आएगा तो China will be the dominating player.
आप देख सकते हैं जब भी कोई ग्रुप ऑफ मल्टीपल नेशंस मिलके अपनी common currency बनाते हैं तो उसमें जो सबसे पावरफुल कंट्री होता है इकोनॉमिकली, उसका सबसे ज्यादा उसमें आप चलती देखेंगे। आप देख लीजिए यूरो बना तो यूरो किसकी करेंसी है? कहने को तो पूरे यूरोपियन यूनियन की है, लेकिन यूरो कंट्रोल जर्मनी करता है। वैसे ही अगर हम brics currency भी ऑपरेशनलाइज करेंगे तो वो कहीं ना कहीं चाइना बैकडोर एंट्री उसी की हो रही है। अगर brics currency ऑपरेशनलाइज होगी तो एक सेंट्रल बैंक लगेगा, ये सेंट्रल बैंक चाइना के द्वारा कंट्रोल होगा क्योंकि चाइनीज इकोनॉमी में सबसे ज्यादा मजबूती है। तो इसलिए अगर आप देखें तो इंडिया या ब्राजील जैसे देशों में यदि इकोनॉमिक प्रॉब्लम आएगा और करेंसी brics currency पे मूव हो चुकी है तो क्या चाइना एक्सचेंज रेट को बदलेगा ताकि इंडिया में इस इकोनॉमिक प्रॉब्लम से फाइट किया जाया जा सके? मोस्ट लाइकली नहीं करेगा। आपने देखा था जब यूरोपियन यूनियन में ग्रीक क्राइसिस हुआ था, ग्रीक डेट क्राइसिस 2010 की बात है, जब ग्रीस ने कहा था कि हम डेट पेमेंट नहीं कर पाएंगे और हम डिफॉल्ट कर जाएंगे। इस वक्त जर्मनी आया, जर्मनी और उसके जितने भी बैंकर्स हैं, क्योंकि सबसे मजबूत इकोनॉमी है, कहने को तो common currency है, लेकिन सबसे मजबूत इकोनॉमी के पास सबसे ज्यादा पैसा है, तो उसने अपने पैसे ग्रीस में डाले। नतीजन क्या हुआ, ग्रीस उस इकोनॉमिक क्राइसिस से उबर पाया, उबर पाया या नहीं उबर पाया, जो भी उसकी इकोनॉमी तो लगभग खत्म हो गई, लेकिन जर्मनी ने ग्रीस को अपने टर्म्स डिक्टेट किए कि आपको अपने पब्लिक फाइनेंसेस बदलने होंगे, कहीं ना कहीं आपको पेंशन सिस्टम बदलना होगा, आपको ऑस्टेरिटी मेजर्स लेना होगा, यानी कि इंटरफेरेंस। तो वैसे ही अगर अपनी खुद की करेंसी होती है तो मान लीजिए हमारे इकोनॉमी में इन्फ्लेशन बढ़ गया है तो हम मनी सप्लाई कम कर देते हैं। अगर हमारी इकोनॉमी में कंजम्पशन नहीं हो रहा तो मनी सप्लाई बढ़ा देते हैं। तो ये सारा मॉनेटरी टूल्स हमारे हाथ से निकल जाएगा। वो हमारी इकोनॉमी के हिसाब से नहीं, वो चाइना की इकोनॉमी के हिसाब से चलना शुरू होगा। तो इसलिए ये एक बड़ी समस्या है, इसलिए हम चाइना को बाहर रखना चाह रहे हैं। दूसरा है इंडियन मार्केट को कैप्चर कर लेगा चाइना। देखिए जैसे ही brics currency बन जाएगी उसके बाद जानते हैं अगला कदम क्या होगा। देखिए brics currency common currency हो गई, तो इस वजह से जितने भी ब्रिक्स कंट्रीज हैं इनके बीच में जो बुक कीपिंग है वो बड़ा सरल हो जाएगा। वैसे ही आप अगर देखें तो इन कंट्रीज के बीच में जो बुक कीपिंग के बाद आप समझिए जो करेंसी कन्वर्जन कॉस्ट आता है, जैसे मैंने आपको सऊदी और इंडिया का एग्जाम्पल दिया था, तो वैसे ही आप अगर मान लीजिए इंडिया से रशिया सामान भेज रहे हैं तो मान लीजिए रशिया डॉलर लेता हो तो इंडिया rupees में देगा, डॉलर कन्वर्ट होगा, रूबल बनेगा, और वहां पे जाके इंडिया rupees में देगा, rupees डॉलर बनेगा, डॉलर रशिया लेगा, वापस करेंसी कन्वर्ट करेगा, रूबल में कन्वर्ट होगा। तो इस प्रकार से दोनों इकोनॉमीज को डॉलर रखना पड़ा और साथ साथ बीच में करेंसी कन्वर्जन दो बार हुआ तो उसकी कीमत अलग लगी। तो ये सारे कॉस्ट खत्म हो जाएंगे, बुक कीपिंग सरल हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है जैसे ही common currency आएगा ऑटोमेटिकली उन देशों के बीच में ट्रेडिंग सिस्टम जो ट्रेड है वो बढ़ने लगेगा, क्योंकि ट्रेड एफिशिएंट हो रहा है। जाहिर सी बात है, इस वजह से जो कॉस्ट बाकी करेंसीज में ट्रेड करने पे लग रहा है इसमें नहीं लग रहा है, तो कॉस्ट ऑफ ट्रेडिंग कम हो गया, तो वहां से सामान कहीं ना कहीं आसानी से आने लगेगा। तो नतीजन क्या होगा, चाइनीज गुड्स इंडियन मार्केट में इजीली एंटर करना शुरू कर जाएगा। धीरे धीरे चाइनीज इन्फ्लुएंस पूरे के पूरे ब्रिक्स ब्लॉक में बढ़ती हुई दिखेगी। और उसके बाद क्या होगा, जब ट्रेडिंग आपस में इतनी बढ़ चुकी है तो नेक्स्ट स्टेप यही होना है कि करेंसी यूनियन के बाद अब हम ट्रेडिंग यूनियन बने। और इसके साथ बात होगी कि जो आपस में जितना भी ट्रेड रिलेटेड रूल्स हैं उसको नेगोशिएट किया जाए, और उसमें चाइना सबसे डोमिनेंट है, तो चाइना क्या करेगा, ट्रेडिंग रूल्स डिसाइड करने लगेगा। नतीजन क्या होगा, जो चाइना के साथ हमारा ट्रेड डेफिसिट है वो और बढ़ जाएगा और पूरे ब्रिक्स मार्केट में चाइना अपने सरप्लस प्रोडक्शन से उसे फ्लड कर देगा। इसलिए हम brics currency से चाइना को बाहर रखना चाहते हैं। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप brics currency की बात करें तो ये चाइनीज एम्बिशंस को हवा देना हो गया। चाइना इस वक्त क्या चाहता है कि उसकी जो एजिंग इकोनॉमी है उसमें yuan अब इंटरनेशनल करेंसी बने। आज तक उसने प्रोड्यूस किया, मेहनत किया, खून पसीने से सामान बेच बेच के यूएस को खिलाया सिर्फ कागज के टुकड़े के लिए। अब वो चाहता है यही चीज रेप्लिकेट करे, क्योंकि अब वो प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा, उसकी इकोनॉमी एजिंग हो गई है, तो अब वो इस इकोनॉमी को कंजम्पटिव इकोनॉमी की ओर लेके जाना चाहेगा। वो कंजम्पटिव इकोनॉमी तभी बन सकती है जब yuan डॉलर का पोजीशन ले, यानी कि वो सरप्लस रिजर्व करेंसी बन जाए। और इसमें वो तभी हो पाएगा जब ब्रिक्स उसे वो बैकडोर पावर दे। अगर आप yuan की बात करें तो वो ऑलरेडी एक इंटरनेशनल करेंसी है, आईएमएफ के एसडीआर के बास्केट में भी है। brics currency के द्वारा अगर yuan बैक्ड हो गया, कहने को brics currency है लेकिन वो brics currency चाइना कंट्रोल्ड है, जैसे कि यूरो जर्मन कंट्रोल्ड है, तो वो brics currency कहीं ना कहीं चाइना के लिए yuan इंटरनेशनलाइजेशन का बैकडोर होगा और इसके साथ वो रिजर्व करेंसी भी बन के उभर सकेगा। तो इस तरीके से, क्योंकि डोमेस्टिक इकोनॉमी में तो मोस्ट लाइकली डोमेस्टिक इकोनॉमी में आप देखोगे तो अपनी करेंसी यूज हो रही होगी या फिर हो सकता है हट भी जाए, तो वो जो ब्रिक्स का आप टेम्पलेट देख रहे हो वो बैकएंड में yuan को मजबूत करता हुआ आपको देखने मिलेगा। तो yuan कुछ दिनों के लिए इंटरनेशनलाइज हो जाएगा जब तक जब तक brics currency पूर्ण रूप से डोमेस्टिक इकोनॉमीज में भी यूज ना होने लगे, जो कि बीच में होगा, और उसमें चाइना को बड़ा फायदा है, उसके सपनों को हम पूरा करवाएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। इसके सिवाय हमारा यूपीआई क्यूआर कोड है, आप इसको स्कैन कर सकते हैं जीपे फोन पे के माध्यम से, और आप अपने श्रद्धा के अनुसार जैसा चाहें वैसा आर्थिक सहायता भी हमें कर सकते हैं। इसके सिवा अगर आप विदेश में हैं तो पेपैल के माध्यम से भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। पर इस वक्त हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट सपोर्ट है आप लोगों के सब्सक्राइब बटन को दबाना, बेल आइकन को दबाना। तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, वीडियो को लाइक करें। एक वीडियो का लिंक आपके सामने है इस वक्त आपको दिख रहा है, तो उस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। काफी कुछ जानने, काफी कुछ सीखने आपको इस वीडियो में भी मिलेगा।